हेलो, नमस्कार, स्वागत है आप सबका इंडी मसाला पॉडकास्ट के एक नए एपिसोड में और मैं हूँ आपका होस्ट और दोस्त Amit Shekhar Indie Masala. Indie Masala podcast जहाँ हम बात करते हैं हेल्थ, फिटनेस और अवेकनिंग की। तो आज की टॉपिक अवेकनिंग वाली है, जहाँ पे हम बात करने वाले कि हम लोगों की निंदा क्यों करते हैं, why we criticise others and इसके पीछे साइंस क्या है, कुछ है क्या हमारा इसमें फ़ायदा है, नुकसान है। क्रिटिसिज्म बहुत बहुत इंटीग्रल पार्ट है सोसाइटी का और कई सारे लोग हैं जो कि क्रिटिक का काम करते हैं, जैसे सिनेमा के क्रिटिक, आर्ट के क्रिटिक। तो उनका काम ही होता है कि दूसरे के काम को देख करके उसमें आलोचना करें जिससे कि शायद वो चीज़ अच्छी हो पाए। बट क्या हमारे जितने आजू बाजू में जो क्रिटिक हैं लाइफ में, वो सब के सब कंस्ट्रक्टिव फीडबैक दे रहे हैं, क्रिटिसिज्म जिससे फ़ायदा हो रहा है कि ऐसे ही क्रिटिसिज्म हो रही है? तो इसके बारे में थोड़ी सी डीप डाइव करके देखते हैं। एरिस्टोटल ने बहुत पहले कहा था कि अगर आप क्रिटिसिज्म, आलोचना को अवॉइड करना चाहते हैं तो say nothing, do nothing, be nothing. तो कुछ मत कहिए, कुछ मत कीजिए, कुछ मत बनिए, तो आपकी कुछ निंदा नहीं होगी। आगे बढ़ते हैं। तो जैसे सिनेरियो देखिए तो अगर आप दो पड़ोसी मिलते हैं, दो दोस्त मिलते हैं, परिवार के दो लोग मिलते हैं या तीन लोग मिलते हैं, या नॉर्मल जनता भी बैठती है, बात करती है, तो हम सबसे ज़्यादा जो जूसी और गॉसिप करने वाली बात होती है, इसमें हमेशा किसी तीसरे आदमी की निंदा हो रही होती है जो उस टॉपिक में नहीं शामिल हुआ होता है। तो पता नहीं इसको ये कब से चली आ रही है। गॉसिप का सबसे इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट ये होता है कि to talk about someone who is not there. और ये बिल्कुल वाजिब बात है कि अगर आप दो बात कर रहे हैं वो तीसरे के बारे में, तो जब भी <laughs> आप नहीं हैं तो वो दो भी आपके बारे में कुछ ऐसी बात कर रहे होंगे, शायद मेरा सोचना है। कुछ लोग हैं जो कि सोते उठते क्रिटिसिज्म को लेकर ही हैं, जैसे कि सुबह उठे तो ही वेदर ख़राब है कि चाय ख़राब है, ना गर्मी है तो भी गुस्सा, ठंडी है ज़्यादा तो भी गुस्सा है। आ, कुछ को कॉन्स्टिपेशन रिलेटेड भी बहुत सारा क्रिटिसिज्म होता है, टॉपिक ऑफ डिस्कशन होता है। कुछ जानवरों से परेशान होते हैं, कुछ नॉइज से परेशान, मतलब एक मेंटल स्टेट भी होती है टू बी क्रिटिक, क्रिटिसिज्म करने वाले को। और जब भी मैं ये सारी बातें बोल रहा हूँ तो आपके दिमाग में कोई छवि बन रही होगी, must be seeing somebody who actually behaves in that particular way. तो हमारे गांव में तो दो चार ऐसे सुपर क्रिटिकल लोग होते थे जिनको आप देखना, मतलब पंकज उधास टाइप के, कि सॉरी उनका नाम ऐसे ले रहा हूँ, बट सिंग इज किंग फिल्म में याद आता है कि उनको हर सिनेरियो में एक बंदा उदास ही रहता था। तो always feeling sad, always critical, चाहे कितनी भी अच्छी चीज़ चल रही हो वहाँ पे कुछ निकाल देंगे कि ये ठीक नहीं है। और ऐसे लोगों को लोग सुबह सुबह देखना पसंद नहीं करते थे कि आज दिन ख़राब हो जाएगा नॉल। तो ऐसे जो लोग हैं मेरे हिसाब से अपने आजू बाजू में काफ़ी नेगेटिव एनर्जी लेकर चलते हैं। मैं उनको एक डिस्चार्ज सेल के जैसे भी बोलता हूँ और उनके पास खुद की चार्जर नहीं है। तो क्या करेंगे? अपनी डिस्चार्ज स्टेट में जिस भी पॉजिटिव आदमी के सामने जाएँगे, उसकी पॉजिटिविटी को चुरा लेंगे। तो ऐसे लोगों से थोड़ा बचने के भी जो बहुत ही ज़्यादा ओवर क्रिटिकल होते हैं, आप क्या करें? अगर आपकी फैमिली में कोई हो जाए तो शायद आप उनसे बच नहीं सकते हैं, लेकिन अगर सोशल सर सर्कमस्टांसेस में, काम में जहाँ पे ऐसे कुछ सुपर क्रिटिकल लोग हों और जिसमें आपको पॉजिटिविटी नहीं दिख रही हो किसी भी हालत में, तो अवॉइड करने की ज़रूरत हो सकती है। मैं डेफिनेशन देख रहा था कि डिक्शनरी के हिसाब से क्या डेफिनेशन है, तो expression of disapproval of someone और something on the basis of perceived faults और मिस्टेक्स। तो मेरे खुद की हिसाब से जो कमियाँ हैं, त्रुटियाँ हैं उस आदमी में या उस चीज़ में, उसके हिसाब से मैं किसी चीज़ की डिसअप्रूव करता हूँ, निंदा करता हूँ, आलोचना करता हूँ। बट एक बहुत ही जजमेंट का इसमें रोल होता है। तो आप अपने परवरिश के हिसाब से, धर्म के हिसाब से, कल्चर, आप जिस राज्य में हैं, जिस नेशन में रहते हैं, उसके हिसाब से your thinking, thought process, value system, all these things would be working. और सामने वाले का वैल्यू सिस्टम वैसा है, कैसा है, इंडिविजुअल ओपिनियंस हो सकते हैं। तो क्रिटिसिज्म में always there is a sense of judgement. तो आप किसी को जज करते हैं कि ये अच्छा है या बुरा है, उसके बाद क्रिटिसिज्म होती है। क्रिटिसिज्म यूनिवर्सल है, एक पेनफुल एक्सपीरियंस है जिसमें बहुत सारे लोगों में फियर को ट्रिगर कर सकता है, शेम की एक भावना, शर्म की भावना को ट्रिगर कर सकता है, बहुत जल्दी एंगर को भी ट्रिगर करता है। और ये सब चीज़ें मिलके एक इनसिक्योरिटी का माहौल भी उस इंसान के जिसकी क्रिटिसिज्म हो रही है और उसको पता चलता है तो उसके अगेंस्ट में हो सकती है। अल्टीमेटली अगर जिसकी क्रिटिसिज्म सामने हो रही है और तो एक सेंस ऑफ अनवर्दीनेस और आ, क्या बोलूँ, सेंस ऑफ इनकॉम्पिटेंस भी आ, उस बंदे में हो सकती है, बंदी में हो सकती है जिसकी क्रिटिसिज्म हो रही हो। तो हालाँकि विंस्टन चर्चिल, जो कि मैं उनको वर्ल्ड का बहुत ही कमाल का लीडर मानता हूँ, उनका बोलना था कि criticism is like a pain, unpleasant experience, but which is needed for growth and learning of an individual. तो अब यहाँ पे बात आ जाती है कि कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म है कि ऐसे ही क्रिटिसिज्म के लिए क्रिटिसिज्म है। तो आलोचक जो हैं आपके, जो क्रिटिक हैं, उनका पर्पस क्या है, ये जानना समझना इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्या अगर आपके आलोचक जो हैं, क्रिटिक हैं, they are trying to assert their power, they are somehow trying to do some kind of social control, या फिर वो जो कंपटीशन है उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए आपकी क्रिटिसिज्म कर रहे हैं, या फिर हो सकती है कि एक्चुअली आपकी जेन्युइन आपसे ही गलती हुई और आपकी जेन्युइन ग्रीवेंसेस हैं, या वो स्पीकअप कर रहे हैं कि आप ये गलत कर रहे हो। तो ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। हालाँकि जो मेरी पर्सनल अनुभव है इसमें क्रिटिक्स का अक्सर अपना कुछ ना कुछ एजेंडा होता है, कुछ मोटिव होता है, क्यों वो आपके पीछे निंदा कर रहे हैं या आपके बिहेवियर की निंदा कर रहे हैं। अगर आपके वो बेटर हाफ़ है, पत्नी है, फैमिली में लोग हैं, तो फिर इसके पीछे दो चार चीज़ें हो सकती है। आ, या तो वो हर्ट महसूस कर रहे हैं, उनको दुख है किसी बात का, आ, वो रिफ्लेक्ट कर रहे हैं किसी दूसरे का गुस्सा भी आपके ऊपर में criticise करके, तो स्ट्रॉन्ग आदमी को ना बोल सकें तो जो उनके हिसाब से जो कमज़ोर है उसके ऊपर में क्रिटिसिज्म हो जाती है चालू। फीलिंग लेस वैल्यूड और लेस इंपॉर्टेंट और feeling overall less in life makes people critical of something else. जो पूरी तरह से परिपूर्ण है, is at mental peace, is having that self love and understanding, तो शायद बहुत ज़्यादा क्रिटिक होने का कारण ना बने। तो एक जो मेरी अनुभव है उस हिसाब से आपको क्रिटिक का एजेंडा समझना ज़रूरी है बिफोर you respond, otherwise तो एक विशियस सी साइकिल बन जाती है। और मैंने पहले भी कई बार आपको बताया हुआ कि pig and the mud story याद कीजिएगा उसको। जब लोग एक दूसरे की, मतलब लोग में है, मैं भी हूँ, आप भी सब हैं, जब हम किसी की निंदा करते हैं तो दो चार कारण होते हैं उसके। तो अक्सर हम अपने से ज़्यादा सामर्थ्यवान, कॉम्पिटेंट, अट्रैक्टिव इन लोगों की निंदा करते हैं, क्योंकि somehow they make us feel small. कभी हम किसी टीम वर्क में हैं, किसी फैमिली में, तो लोगों के मोटिवेशन पे, उनकी परफॉर्मेंस पे, स्किल गैप पे, उनकी कंट्रीब्यूशन पे फैमिली में उन पे क्रिटिसिज्म होता है कि मान लीजिए देखिए तीन भाई हैं, ये दो ऐसे कर रहे हैं, एक ये कुछ नहीं कर रहा है, तो एक अच्छी इंटरेस्टिंग टॉपिक हो जाती है। टीम प्लेयर है कि नहीं इसके ऊपर में होता है। कई बार तो कई सारी अनमेट नीड होती है। मान लीजिए कि एक इंसान है जो खाली पेट है और उससे आप बड़े ही अच्छे व्यवहार की कामना करें तो मुश्किल हो जाता है। उसी तरह से कई सारे लोग हैं जो सेक्सुअली फ्रस्ट्रेटेड हो सकते हैं एंड उनकी फ्रस्ट्रेशन किसी दूसरे कारण से निकल रही होती है, ये भी अक्सर देखा जाता है। कुछ लोग एक कंट्रोलिंग पर्सनैलिटी टाइप के होते हैं कि उनको हर जगह हर चीज़ अपने हिसाब से चाहिए और बड़े प्यार से बोलेंगे भी माई वे और हाई वे, तो उनका एक बड़ा इंपॉर्टेंट टूल होता है कि criticise करो, लोगों को अपने अंदर में रखो। कुछ लोग खासकर जो हमारे नॉर्थ में हैं वो इस चीज़ को अच्छी तरह समझ सकते हैं कि इंटाइटलमेंट लेकर पैदा होना, कि तू जानता नहीं मेरा बाप कौन है, तो उनको एक बड़ा ही नज़रिया होता है कि उनको हर जगह स्पेशल ट्रीटमेंट मिलनी चाहिए क्योंकि वो स्पेशल हैं, ऐसा वो फील करते हैं। तो सेंस ऑफ इंटाइटलमेंट लेके पैदा होते हैं। जैसे मैं राजा के घर में पैदा हुआ हूँ तो मुझे एक सर्टेन वे से ट्रीट किया जाना चाहिए, तो बड़े अच्छे मतलब क्रिटिक्स बन पाते हैं वो। कुछ लोग अपनी पोजीशन को आगे बढ़ाने के लिए, पावर पोजीशन को आगे बढ़ाने के लिए, बॉस के सामने अच्छा बनने के लिए भी किसी दूसरे की निंदा करते हैं, तो वो भी एक है चीज़। फीलिंग इनसिक्योर, तो जब भी इंसान खुद को इनसिक्योर फील करता है तो उसको ओवर कॉम्पनसेट करने के लिए दूसरे तीसरे किसी की निंदा करना चालू करता है। कुछ हो सकता है ग्रज भी हो पहले का कि आपने किसी की निंदा की हो और उसको अभी मौका मिल रहा है किसी दूसरे के सामने आपकी करने की, तो वो आपकी करेगा। It it may be called as kind of counter attack कि uh, उसको याद आया कि आपने उसकी निंदा की थी, अभी उसको मौका मिला है तो वो कर लेगा।
कुछ लोग एक्चुअली में आपको कंस्ट्रक्टिव फीडबैक देते हैं। अगर आप ब्लाइंड साइटेड नहीं हैं और या आप सुनने को तैयार हैं कि सामने वाले आप क्या फीडबैक दे रहे हैं तो कभी कभी कंस्ट्रक्टिव फीडबैक भी मिलती है क्रिटिसिज्म में which one has to take like feedback is the breakfast of champions तो feedback is a feedback feedback और क्रिटिसिज्म में फ़र्क समझना ज़रूरी है। सामने वाले की मोटिव समझना ज़रूरी है। अगर सामने वाला मेंटोर है पेरेंट है गार्डियन है somebody who is in a position who is trying to help you वहाँ पे हमें समझने की ज़रूरत है कि ये कहना क्या चाह रहे हैं। uh, कुछ लोग होते हैं बड़ी स्ट्रॉन्ग ओपिनियन होती है पॉलिटिक्स पे रिलीजन पे तो वहाँ पे uh, शायद अगर वो आपके व्यू पॉइंट को ना समझें तो एक बड़ी अच्छी क्रिटिकल सी स्टेटस हो सकती है कि आज और अगर आप दोनों अग्री टू डिसअग्री ना करें तो झगड़ा भी हो सकता है। अगर बच्चों को देखा जाए टीनेजर्स को देखा जाए तो उनकी क्रिटिसिज्म एक तरह से वाइनिंग भी होती है, वो उनको आपका अटेंशन चाहिए होता है तो उनका अटेंशन पाने के लिए, आपका अटेंशन पाने के लिए वो क्रिटिसिज्म में लग जाएँगे, कुछ करेंगे। Sometimes they can also try to test your limit कि ये कहाँ तक बर्दाश्त कर सकता है। तो इन that case खासकर जो टीनेजर्स में इंडिपेंडेंट टीनेजर्स में होता है तो वहाँ पे एक बाउंड्री सेट करना कि what kind of language is agreeable in the family what kind of behaviour is agreeable in the family वो both side not imposed from one side ऐसे क्रिटिक जो कि आपसे कम्पीट कर रहे हैं किसी पोजीशन गोल पावर के लिए तो फिर वहाँ पे अगर डर्टी पॉलिटिक्स हो गई तो उसको कैसे हैंडल करना वो भी देखें, आगे बात करेंगे उसकी। कुछ लोग खुद को किसी टॉपिक पे एक्सपर्ट समझते हैं और कोई भी अगर उस टॉपिक के इर्द गिर्द बात करता रहे तो उसको तुरंत से नॉलेज का शो ऑफ करना है, उनको सही करना है, दूसरों को अपनी ओपिनियन समझानी है, तो ऐसे लोग क्रिटिक हो जाते हैं। कुछ लोग आपसे फ्रस्ट्रेटेड हो सकते हैं, आपकी बिहेवियर से, आपकी सक्सेस से, आपकी पोजीशन से, आपकी ओवरऑल आपसे ही सीधे फ्रस्ट्रेटेड हो सकते हैं, तो आपके अच्छे क्रिटिक बनेंगे वो। कई बार तो खुद की गलत बिहेवियर को छुपाने के लिए भी आदमी क्रिटिक बन जाता है। जैसे कोई एक कंपनी में बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट है अकाउंटेंट, तो <laughs> एक साइकोलॉजिस्ट ने बोला कि बहुत स्ट्रिक्ट अकाउंटेंट जो है, जो छोटी छोटी बात पे लोगों से लड़ जाता है, बिगड़ जाता है, अक्सर वो खुद ही बहुत बड़े पैसा मारने वाले होते हैं। कई बार ये देखा गया है कि तो देखिए कि मतलब खुद की गलतियाँ छुपाने के लिए भी आदमी कुछ ज़्यादा ही क्रिटिकल हो के बन के दिखता है। अब एक जो क्लियर कट साइंस दिखते हैं, बुली है, कोई इंटिमिडेट करना है, लोगों को डराना है, so that because they feel less powerful, तो अपने से कमज़ोर लोगों को criticise करना, डराना, धमकाना और खुद को पावरफुल महसूस करना, तो ऐसे लोगों को तो अच्छे से जवाब देना चाहिए। कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं कि गांव के हैं, सीधे साधे हैं, गांव के बोलना ऐसा नहीं, मतलब कि अनस्किल्ड है, in terms of social skills नहीं है, तो उनकी डायरेक्ट जो फीडबैक है ना वो क्रिटिसिज्म के जैसे आ सकती है, बिकॉज उनको वो स्किल नहीं है कि वो अच्छे से पॉलिश करके आपको फीडबैक दे सके। तो ये भी देखना है कि जेन्युइन है तो फिर कैसे फीडबैक आ रही है उसको जाने देते हैं।
कई बार जो हर्ट फीलिंग्स होती है हमारे मन में किसी चीज़ को लेकर खेद है, गुस्सा है, वो भी क्रिटिसिज्म के तौर पे निकल के आ सकता है। कुछ लोग सब्सटेंस अब्यूज़ करते हैं जो कि नशे की हालत में है, मेंटल बैलेंस ठीक नहीं है, तो क्रिटिकल रहते हैं। डिफरेंट पर्सपेक्टिव, बैकग्राउंड, अपब्रिंगिंग, कहाँ से हम आ रहे हैं, तो जैसे मैंने पहले बोला कि क्रिटिसिज्म में एक बहुत बड़ा फैक्टर जजमेंट का है। तो जजमेंट हम कहाँ से करते हैं? फ्रॉम आवर पोजीशन. हमारी पोजीशन कहाँ से आती है? हम कहाँ पले बढ़े, कौन सा धर्म माना, किस फैमिली में रहे, किस तरह का फैमिली बैकग्राउंड देखा है हमने। क्या आपके माँ बाप सुपर क्रिटिकल थे आपके, तो ज़्यादा चांसेस हैं कि आप अपने बच्चों से वही बिहेवियर कंटिन्यू करते रहेंगे, unless you consciously try and stop it. कुछ लोग क्रिटिसिज्म का फ़ायदा उठाकर आपको शेमफुल महसूस कराने की कोशिश कर सकते हैं, ह्यूमिलिएट कर सकते हैं पब्लिक में। आ, ये उनका एक तरह से पावर प्ले हो सकता है, उनका बदला हो सकता है। तो how to differentiate between a genuine criticism, a genuine person, तो वो बंदा जो क्रिटिसिज्म कर रहा है उसकी सोशल स्टैंडिंग क्या है, वो is he considered to be a genuine person, और उसकी जो स्टेटस है सोसाइटी में किस तरह की है, क्या उनकी जो क्रिटिसिज्म है वो लेजिटिमेट है, आपको उसमें सच्चाई महसूस हो रही है कि नहीं। दूसरी, क्या वो हेल्पफुल क्रिटिसिज्म है जिससे आप कुछ फ़ायदा उठा सकते हैं। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट बात बोल रहा हूँ, क्या ये क्रिटिसिज्म पब्लिक में है कि प्राइवेट है? अगर प्राइवेट में आपसे हो रही है तब तो फिर बहुत अच्छी बात है, बट अगर पब्लिक हो रही है then how do we tackle it. So अगर वो जो बंदा है वो आपसे कम्पीट कर रहा है, बंदी कम्पीट कर रही है, तो ये देखने की ज़रूरत है कि क्या उसके पीछे कुछ हर्ट फीलिंग्स हैं क्या जिसकी वजह से आपकी क्रिटिसिज्म हो रही है। क्रिटिसाइज करने वाले आदमी की बॉडी लैंग्वेज कैसी है, उसकी टोन ऑफ वॉइस कैसी है, या एक कंसर्निंग वॉइस में क्रिटिसिज्म हो रही है कि गुस्से में क्रिटिसिज्म हो रही है। और ओवरऑल वो जो बंदा है वो सॉल्यूशन ओरिएंटेड दिख रहा है आपको, वो आपकी मुसीबत, आपकी परेशानी, आपकी जो खामी है उसको ठीक करने की बात कर रहा है कि कंफ्रंटेशन करने वाली, झगड़ा करने वाली, कॉन्फ्लिक्ट करने वाली बात है। क्या वो बंदा आपके ओपिनियन को सुनने के लिए भी राजी है कि खाली उसको अपनी ओपिनियन सुनानी है? ये भी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। जो क्रिटिसाइज करने वाला है वो कॉम्प्रोमाइज़ करने की हालत में भी है आपकी बात सुन के कि या कि स्टबर्न है कि नहीं, माई वे और हाई वे, ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। ये ये भी इंपॉर्टेंट चीज़ है देखना कि is it a difference of opinion between two adults और is it because of some personal reason, ये ध्यान देने की ज़रूरत है। कई बार हम बहुत सारी ऐसी चीज़ों पर वेंट करते रहते हैं, बट हमें सॉल्यूशन उसका नहीं निकालना है, हमें उस चीज़ को फिक्स करने में कोई इंटरेस्ट नहीं है, तो is it venting और is it criticising, ये भी देखना है। वापिस सब ये उनकी ओपिनियन है जिसकी वजह से वो आपको क्रिटिसाइज कर रहे हैं, बट आपकी ओपिनियन डिफरेंट हो सकती है। और कई बार हम एडल्ट्स एक चीज़ पे डिफरेंट ओपिनियन रख सकते हैं, तो how to respond in that situation, ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो यहाँ पे रिस्पॉन्ड बोल रहा हूँ मैं, रिएक्ट नहीं बोल रहा हूँ। तो रिएक्शन है जो कि बिना सोचे समझे होगी, रिस्पॉन्ड मतलब आप सोच कर जवाब देंगे उसका। तो अगर जो क्रिटिसाइज करने वाले वो नार्सिसिस्ट है, डर्टी कॉम्पिटिटर है, बुली है, तो फिर तो आपको एक बाउंड्री सेट करनी होगी कि देखो भाई, जब हम बात कर रहे हैं तो तुम ये अपनी भाषा इस तरह से रखोगे, इस तरह से पब्लिक फोरम में बात करोगे। अगर मीटिंग में अगर आपके ऊपर में लांछन लगाए, criticise किया, तो वहाँ तो आपको अपनी पोजीशन को डिफेंड करना होगा, आपकी परफॉर्मेंस को डिफेंड करना होगा, आर्ग्यू करना होगा और आपके प्रति जो लोगों की परसेप्शन खराब हुई है उसको ठीक करना पड़ेगा। तो बुलीज जो होते हैं, जो डर्टी कॉम्पिटिटर्स होते हैं, वो ऐसे माहौल का फ़ायदा उठा करके आपको नीचे भी लाने की कोशिश कर सकते हैं। यही सिनेरियो चेंज कर दूं, अगर पर्सनल है, मान लीजिए स्पाउस हैं, आपकी पेरेंट्स हैं, बच्चे हैं, फ्रेंड हैं, फैमिली है, तो फिर सबसे पहले तो criticise करने वाले को आपको समझाना होगा कि आपकी जो इंटेंशन है, आपका जो नियत है, आपकी नीयत है वो बिल्कुल सही, आपकी मोटिवेशन सही है, उनके फ़ायदे के लिए है। फिर रिस्पॉन्सिबिलिटी भी लीजिए कि आपकी तरफ से जो गलती हुई है वो क्यों criticise कर रहे हैं, इसके पीछे इश्यूज़ क्या हैं, उनकी पर्सपेक्टिव समझने की ज़रूरत है। और कई बार अगर हम एडल्ट्स हैं तो अगर आपके बच्चे भी एडल्ट हो गए तो कई बार आपको अग्री टू डिसअग्री करना पड़ेगा। हमेशा ज़रूरी नहीं कि बच्चे आपकी बात माने, पेरेंट्स भी आपकी बात हमेशा माने, ये भी ज़रूरी नहीं। तो again respectfully agree to disagree but maintain the relationship. यहाँ भी सेल्फ लिमिट सेट करना इंपॉर्टेंट होता है फैमिली में कि till what level of criticism is allowed, healthy criticism. There should be always an involvement uh, where both the parties can compromise, especially we talk about spouses. और एम्पैथी तो हमेशा हम सबको लगानी है कि जो बंदा criticise कर रहा है उसको भी सोचना चाहिए कि जो मैं किसकी क्रिटिसिज्म कर रहा हूँ वो किस दौर से गुजर रहा है, किस, तो उसकी जूते में बोलते हैं ना, put yourself in other shoes and empathy, तो बहुत सारी क्रिटिसिज्म अपने आप कम हो जाएगी। ज़्यादातर चांसेस हैं कि जैसे आपकी पर्सनल क्रिटिसिज्म होती है आपकी, तो एक फाइट, फ्लाइट और फ्रीज रिस्पॉन्स आता है। या तो आप मोस्टली कोशिश करेंगे आप वहाँ से रन अवे कर जाएं, कॉन्फ्लिक्ट अवॉइड करने की कोशिश करें, या फिर आप काउंटर अटैक कर सकते हैं। कई बार डिलेइंग टैक्टिक्स काम में आते हैं, जैसे कि तुम क्या बोल रहे हो, तुम्हारे कहने का मतलब ये है क्या, तो ऐसे करने में जो गुस्सा जो हो रहे हैं, जो criticise कर रहे हैं, वो भी रिफ्रेज पैराफ्रेज करते हैं, तो कई बार सिचुएशन चेंज हो सकती है। बाकी different kinds of critics, different kinds of criticism, but how to respond, ये तो शायद हमारे कंट्रोल में होना चाहिए। रिएक्ट नहीं, रिस्पॉन्ड। तो बहुत सारी नॉलेज हो गई इसके बारे में। खुद के बारे में भी सेल्फ रिफ्लेक्शन करने की ज़रूरत है कि where do I fall in, am I am I constructive helpful critic, या मैं वो हूँ जो दूसरों के पीठ पीछे गॉसिप करने में मज़ा करता हूँ। खुद से सोचिए, नोबडी is perfect, right? तो हर इंसान के अंदर में तीन होता है, एक एंजल होता है, एक डेविल होता है और एक आप स्वयं होते हैं। तो जो स्वयं है, जो मी हूँ, जो मैं हूँ, it's a combination of angel and devil both. अब आप किसको फीड करते हैं उसके ऊपर डिपेंड करता है। चलिए, उम्मीद है आपको आज की टॉपिक इंटरेस्टिंग लगी होगी। मिलते हैं कल वापस एक दूसरी टॉपिक के साथ। Take care of yourself. Signing off from today's episode, Indie Masala, Amit Shekhar. Bye bye, take care.